हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को कितना विश्वसनीय मानते हैं?
भाई हो सकता है कोई विशेष चीज है ही नहीं, हो सकता है, लेकिन एक बात तो सही है ना कि आप जो है तीन बिलियन यू एस डॉलर से एक सौ सत्ताईस बिलियन यू एस डॉलर पहुंच गए आप तीन साल में, तीस दूसरे नंबर पर आप पहुंच गए सबसे अमीर लोग। तो सवाल तो उठेंगे ना भाई, सवाल जो उठे हैं उसको स्पष्टीकरण करिए, इसके अंदर कोई घोटाला नहीं है, उसमें क्या चिंता है? जब आप कह रहे हो कि घोटाला नहीं है, जब सरकार कह रही है कि घोटाला नहीं है, तो उसके अंदर इस इसके अंदर झिझक क्या है?
येचुरी जी, आपसे बात करके लग रहा है कि आप हिंडनबर्ग ने जो क्वेश्चन उठाए उनसे बहुत कन्विंस नहीं है, आप सिर्फ जांच की बात कर रहे हैं। क्या वो जो आरोप लगाए हैं हिंडनबर्ग ने, आपने अपनी तई भी तो उसको जांचा परखा होगा?
नहीं नहीं सवाल नहीं, बिल्कुल, लेकिन सवाल यह है कि मेरे कन्विंस होने या ना होने पे कुछ असर नहीं पड़ता। सवाल यह है कि ये निष्पक्ष न, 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 जो तो वो हम
जरूरी है आपका कन्विंस होना जरूरी है, क्योंकि तभी आप आप कन्विक्शन के साथ सरकार पर हमला बोल सकते हैं, सरकार को मजबूर कर सकते हैं।
वो वही तो हो रहा ना भाई, पार्लियामेंट में सरकार पे ऊपर मजबूती से ही पूरी विपक्ष बोल रही है, उसके अंदर हमारी पार्टी भी है, हमारे सांसद है, वो सभी भी बोल रहे हैं। हम सीधा सीधा कह रहे हैं कि उनकी रिपोर्ट में बहुत ही बहुत गिना है कि इस तरीके से हो रहा है, इस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, इस तरीके से शेल कंपनियां हो रही है, इस तरीके से शेयर के वैल्यूएशंस को बढ़ाया गया, और ये तरीके जो उन्होंने जो बताए, और वो फॉरेन टैक्स हेवन्स जो है वहां पे जो कंपनियां हैं, और वो जो कंपनियों की पूरी जो जो वो इन्वेस्ट करते हैं वो पूरी की पूरी अदानी जी की कंपनियों में। तो ये सवाल है ना जिसके ऊपर आपको चाहिए कि स्पष्ट स्पष्ट रूप से चाहिए कि सही है गलत। अब ये गंभीर आरोप है ना, मामूली आरोप नहीं है, ये गंभीर आरोप है। तो इसलिए हम कह रहे हैं बड़ी गंभीरता के साथ, गंभीर सीरियसनेस के साथ कि एक निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। जब सरकार उससे नहीं मानती है तब जो है प्रश्न चिन्ह उठता है। एक तरह से सरकार कहती है इसके अंदर आरोप में कोई मतलब ये नहीं है, कोई तथ्य नहीं है, गलत है आरोप, तो साबित हो, अच्छी बात है, सरकार की बात मानी जाएगी। या दूसरी ओर से अगर कुछ गलतियां हैं तो हम सुधारें। आपने केतन पारिख का स्कैम की बात की, हर्षद मेहता की स्कैम की बात की, उसके अंदर आपके यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया के भी एक स्कैम हुई थी, याद होगा आपको। इन सब के बाद जे पी सी आने के बाद कई सारे रिफॉर्म्स हुए, नियम हुए, ताकि हमारे सिस्टम को हम और बेहतर बनाएं। तो तो अगर आज ऐसी कोई नुक्स है तो उसको निकालकर सिस्टम को बेहतर बनाने की बात करें, उसके अंदर झिझक क्यों है भाई?
आ, सरकार का को लगता है कि जितना ये मामला बढ़ेगा उतना बाहरी इन्वेस्टमेंट भारत में नहीं आएगा, या भारत का जो पूरा सिस्टम है वो बदनाम हो रहा है। आप लोग जो शोर मचा रहे हैं उससे दुनिया में भारत की छवि खराब हो रही है।
ये गलत है, हमारी शोर मचाने की वजह से नहीं हो रही है, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की वजह से हुई है। पार्लियामेंट की शुरू होने से पहले ही वो शेयर्स के अंदर गिरावट आना शुरू हो गया और वो भारी तरीके से गिरावट आई। उसके अंदर विपक्ष का कोई शोर नहीं था, ना कोई पार्लियामेंट का शोर था। अब एक बिजनेसमैन बिजनेसमैन होता ना भाई, उसके लिए एक ही मुख्य बात यह है कि मुनाफा बन रहा है या नहीं। जब वो देखेगा उसके ऊपर कोई अड़चन आ रहे हैं तो वो निश्चित रूप से वो रिएक्ट करेंगे। ये बुनियादी उसूल है पूंजीवादी व्यवस्था का, और इस बुनियादी उसूल के आधार पर दुनिया जो है रिएक्ट हो रही है। इसके अंदर आरोप लगाए कि विपक्ष की वजह से हो रहा है, ये ये, ये बात हम समझते हैं कि ठीक नहीं।